हेलो फ्रेंज और वेल्कम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो इंडियन आर्मी फस्ट हैं जो की आप सभी के लिए काफी अच्छा अपर्चिनूटी है तो फ्रेंज यदि आप लोग इसके लिए इलिजेबल हैं तो आप इस फोंग को अपलाई कर सकते हैं तो फ्रेंज आप सभी को हम बता दें कि यह जो वी किन्सी आ रही हैं लडिसी एसटेनो एंड़ टायबर क में बताने वाला हैं नोटिफिकेशन यहां से आप सभी को डाउनलोड करके देखा रहे हैं तो फ्रेंज यदि आप मेरे चैनल पर ने भी हो रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राब कर ले और वे लाग निखन टिक को प्रेस कर दें ताकि कोई भी नई वीडियो अफलोड करू त सब्सक्राब कर ले तो चलिए फ्रेंज आप सभी को सीधे ले चलते नोटिफिकेशन पर के इसका कैसे फॉर्म अपलाई करने हैं और इसका सेलेक्शिन पर दीख रहागा कि जो इंडियन आर्मी के तरफ पर जो नोटिफिकेशन जारी की गए उसमें आप सभी को ले करके आ गहें तो चलिए फ्रेंस आप सभी को बताते हैं तो यहां पर आप सभी को दिख रहा होगा गवर्वेंट ऑफ इंडिया मनिस्ट्र ऑफ डिफियंस हेड़क्वास्टर फर्स्ट शिगनल ट्रेनिंग सेंटर जबलपूर यह जो आप सभी का फॉम है ऑफ लाइन मागा गया और आप सभी ऑफलाई कर सकते हैं यहां पर ऑनलाइन नहीं चलाएगा ठीक है उसके बाद फ्रेंस से आप सभी को यहां पर पे बहजना होगा यह आप सभी को फॉम सब्मिट करके तो प्रेस अब ईडरेस से आप हम बात कर लेते हैं पोस्ट किये ठीक है काटेगरी वाइज यहाँ पर post दे रहा है आप से भी देख सकते हैं name of the post and pay label in pay matrix यहाँ पर दे रहा है तो lower division कलर के दिए आप लोबर division कलर का apply करना चाहते हैं तो आप से भी का label 2 का salary लगने वाली है जो की 19,900 से लेके 38,000 तूसे के बीच आप से भी की salary लगने वाली है यह जो आती है गुरूप C के अंडर में यह आती है यह तो टोटल post के बाद कर ले तो 10 से और यहाँ पर category wise दे रहा है तो आप सभी यहाँ पर प्रिंट से देख सकते हैं अपना जिस category से है वो आपना देख सकते हैं उसके बाद प्रिंट से यहाँ पर दे रहा है इस्ट्रॉक्टर है ठीक है तो यहां पर आप से भी को यह जो लाई लेवल फाइफ की यह जो वे टीक है इसका जो बेसिक शेड़ी आप से भी आप देख सकते हैं हम बात कर लेते हैं यहां पर सभी आप सभी जो दे रखाए से बारे में आप सभी यहां पर देख सकते हैं उसके बाद आगे देख लेते हैं हां तो पार्टिक्लोस डीटिल्स यहां पर दे रखाए आप सभी की योगीता क्या होने चाहिए तो फुर्ण से आप एक क्वालिफिकेशन दे रखाए आप सभी देख सकते हैं यह दि आप लोग लोग डिविजन कलर का फॉम अपलाई करना चाहते हैं तो आप सभी को मिनि आप सभी को मैटरिक लोग लेशन यहीं दस्वी पास आप सभी को होने चाहिए उसके बाद आप सभी को 2S का experience होनी चाहिए ठीक है उसके बाद बात कर रहते हैं सिविलियंट टेकनिकल इस्ट्रक्शन गातो आप सभी को BAC ठीक है बीएसे की साथ आप सभी को physics इंक्वायलमेंट आप सभी को होने चाहिए यानि फिजीक्स आप लेकर के बीए सी किये होंगे पड़े होंगे तभी इस फॉर्म को अपलाई कर सकते हैं उसके बाद पुछन साथ सब्सक्राइब को टीचिंग का भी एक्सपिरियंस होने चाहिए तभी आप लोग इसके लिए योग गया है हाना उसके बाद एस्टेनोग्राफर ग्रेट टू की हम बात कर लें तुछन साथ सभी को बारवी पास के सांसत आप सभी को स्किल टेस में आप सभी को दस मिनट ब्यालीस वर्ड पर मिनट आप सभी को जो है आने चाहिए सोट हैं उसके बाद यहाँ पे 50 पर सभी कर देक सकते हैं उसके बाद आगे देखते हैं आगे इसमें क्या दे रखा है आगे फिरंस यहां पर डिटेल्स दे रखाए फी कि आप सभी को फॉम अपलाई करते हैं वक्त कैसे जो है फी पैमेंट करने है तो फिरंस आप सभी को डिमांड राफ फुरा पचास रुपीस का आप सभी को जो है यहां पर पोस्टर अडर लगने हैं वाद है ठीकिए जब आ आप सभी को तीन मौन से अधिक ज्यादा की नहीं होनी चाहिए उसके बाद आप सभी को दो फोटो जो है उसमें अंदर डाल करके भीजने होगा ठीकिए उसके बाद कुरियल यहां पर आप सभी को दे रखाए आप सभी देख सकते उसके बाद क्लोजिंग टेट यहां पर आप सभी को जिस दिन से फॉर्म शुरू हुआ है अप्लाई पाइट आलेस दिन तक आप सभी जो है पाइट आलेस दिन का अंटर में है आप लोग अप्लाई कर दीजेग नहीं तो जो है फॉर्म वहां पर जाने में काफी लेट हो जाता है ठीक है उसके बाद सेम ऑफ एक् आप सभी को कॉल आएगा उसके बाद आप सभी को कॉन कोंसे आने वाला है पेपर में पेपर 1 के बाद कार रेश्ट तो आप सभी के जन्रेल इंटेलिजेंस से आप सभी को 50 कोश्चन पूछे जाएगा और जेनरल इंगली से 50 question और जेनरल aptitude से 25 question यदि हम फ्रिंट्स बात कर लें time की तो आप सभी को direction 2 hours की मिलने वाला है time 2 गंटे का ठीक है यदि हम total question के बाद कर ले total marks की कितना marks का आप सभी का exam होने वाला है और जेनरल ओरेंस का यहां पर दे रखा है उसके बाद यहां पर इंगली से लेंगविच का उसके बाद यहां पर important instruction to the candidate application यानि फिस आप लोग जब apply form करेंगे तो आप सभी को कौन-कौन सी document लगाने होगी तो दस्वी के जितना भी document है आप सभी को यहां पर लगाने होगी उसके बाद यह आप लोग ACST OVC से आते हैं तो आप सभी को कास्ट चर्टिफिकर भी यहां पर लगानी है उसके बाद यहां पर समझा रहा है कि जो लोग ACST candidate है उन लोग का यहां पर ट्रेवल एलांस भी मिलने वाला है जो कि 30 km डिस्टेंस जो चार्ट करके जो भी होगा आप सभी को डिस्टेंस तूरिस की हिजाब से आप सभी को य आप सभी देख सकते हैं आगे यहां पर प्रूफ ऑफ एज इफिरिंस आप सभी को एज प्रूफ भी लगाने होगी जो कि आप सभी को मैंट एक्सपिरियंस चर्टिपिकेट आप सभी कि यहां पर देख सकते हैं उसके बाद डोकुमेंट टूबी अटेट्चिट वीथ प्रूफ वेगिरा वह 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 आप लोग लगा सकते हैं जिसी जीपिय में आप सभी का मार्क से तो आप परसेंटेज भी वहां पर ले करके आप सब भेज सकते हैं यहां पर के लिए प्लीकेशन पर प्रूफ यहां पर डेलना है उसके बाद निज्पेपर जो डेट आप ल करने उसके भाद अपसे ड्रसे और शिंट सबें करने सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिए यहां पर यांप व्लोग करेंगे ब्रूहां पर नाम के इन पर अहलो किसी एना, म shutdown बाद फ्रेंस आप सभी यहां पर देख सकते हैं उसके बाद आप ट्रेंस पीन कोड यहां फोल्मेशन आप सभी को डालना है इसके बात हैं यहां पर आप लोग जो 12-20 से अपलाई करना चाहते तो इसमें दसवी कब आप और बार भी काईस में दिया आप लोग तस्वी लेबल पर ही अपलाई करना चाहते तो तस्वी काईस में डालना होगा और यहां पर किस किस यर में आप लोग पासिंग किये उसके बाद बोड ने उसके बाद यहां पर मार्स उसके बाद यहां पर परसेंटेज यहां पर आप सभी को जो भेजेगा कॉल हो है ठीक है तो फिर देख सकते हैं आप सभी को कोई भी डाउट हो तो आप लोग ओमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हैं हम उसका रेपलाई जरूर नेंगे तो फिर आप सबस्क्राइब कर आता है तो सबसे पहले आपको हम जो हैं इंफोमेशन हैं यापनी सेक्षिन हैं इंडें हैंड़नiche स्कतव कर लेता हैं तो आता हैं जो हैं सबस्काव सेक्षिन हैंग जो करें है़ंगर सेक्षब